Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज बनाएंगे दिल्ली की फेमस रेसिपी dahi bade. तो कुछ लोग इसको dahi phulki भी कहते हैं। ये दिल्ली की बहुत ही ज़्यादा फेमस रेसिपी है और जो बहुत ही जल्दी बनकर तैयार भी हो जाती है और सभी को बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो चलिए आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं। हमने लिया है 500 ग्राम dahi, half tablespoon red chilli powder, half tablespoon salt. अब हम इसमें ऐड करेंगे half tablespoon lehsun chatni. लहसुन की चटनी से फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे वाटर। हमने हाफ ग्लास वाटर ऐड करा है और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही में भी बिल्कुल भी लम्स ना रहें, ऐसे मिक्स कर लेंगे, बहुत अच्छे से फेंट लेंगे इसे। अब हम इसमें ऐड करेंगे तो हाफ ग्लास और वाटर, क्योंकि फुल्की हमारा ज़्यादा पानी लेती हैं इसलिए हम इसमें ऐड करेंगे हाफ ग्लास और वाटर और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, अब हम लेंगे 250 ग्राम besan. इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी प्याज जिसको हमने कट कर कर रख लिया था, 1 bowl coriander leaves और थोड़ी सी green chilli, इसको भी हमने कट कर कर रख लिया था। अब हम इसमें ऐड करेंगे half tablespoon red chilli powder, half tablespoon salt, half tablespoon ginger garlic paste और इन सभी चीज़ों को आपस में मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा वाटर ऐड करते रहेंगे और इसको अच्छे से एक बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, आपको ध्यान रखना है कि पानी एकदम नहीं डालना, वरना बिल्कुल बेकार हो जाएगा। हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एक अच्छा सा पेस्ट बनाना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे baking soda, quarter spoon baking soda. Baking soda से हमारे फुलके बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होंगी, जो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेंगी। बे-, बिना बेकिंग सोडा के ना बहुत ज़्यादा टाइट हो जाती हैं फुल्कियाँ, इसलिए हमें ऐड करना है बेकिंग सोडा और हमें बिल्कुल ऐसा पेस्ट बनाकर तैयार करना है। अब हमने कढ़ाई में रख दिया है ऑयल गरम करने के लिए।
अब हम इसमें पहले थोड़ा सा डाल कर देखेंगे हमारा ऑयल गर्म हो गया या नहीं अच्छे से। अगर हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया तो हम इसमें छोटी छोटी फुल्कियाँ ऐड करेंगे। आप अपने हैंड से भी डाल सकते हैं, मैं स्पून से डाल रही हूँ। और फ्रेंड्स, हमें ध्यान रखना है कि हम छोटी छोटी ही फुल्कियाँ डालें, क्योंकि फिर वो बाद में जब हम इसको दही में ऐड करेंगे तो ये और बड़ी हो जाती हैं। इसलिए अगर हम छोटी डालेंगे तो वो उसमें जाने के बाद वैसे ही बड़ी हो जाएंगी। हमने इसमें अपनी सभी फुल्कियाँ ऐड कर दी हैं। अब हम इसको दोनों तरफ से फ्राई कर लेंगे ब्राउन। हमारी दोनों तरफ से फुल्कियाँ फ्राई हो चुकी हैं। हमें दोनों तरफ से पलट पलट कर फ्राई करना है। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने फ्लेम को थोड़ा हाई कर दिया है क्योंकि एक तरफ से फुल्कियाँ अच्छे से सिक चुकी हैं। हमें दोनों तरफ से अच्छे से सेकनी है। अब हम इसको निकाल लेंगे। अब हमें क्या करना है, इसको फ़ौरन ही दही में ऐड कर देना है। तो फ्रेंड्स, हमने दही में फुल्कियों को ऐड कर दिया है। अब हम दोबारा से फुल्कियाँ बनाएंगे और इसको भी ऐसे ही दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन करके फ्राई कर लेंगे। हमें एक तरफ से सेकने के बाद थोड़ा फ्लेम को हाई कर देना है ताकि हमारी दूसरी तरफ से भी अच्छे से फ्राई हो जाएं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी दोनों तरफ से फुल्कियाँ सिक कर फ्राई हो चुकी हैं, अच्छे से बिल्कुल गोल्डन फ्राई हो चुकी हैं। अब हम इसको इसको भी निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारी सभी फुल्कियाँ बनकर तैयार हो चुकी हैं। अब हम इसमें तड़का लगाने के लिए तड़का तैयार करेंगे, जिसके लिए हमने लिया है फोर टेबल स्पून ऑयल और उसमें ऐड कर दिया है हमने वन टेबल स्पून ज़ीरा। ज़ीरे को हम अच्छे से ब्राउन कर लेंगे और और dahi bade में तड़का लगा देंगे।
तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। अब हम इस, हमने इसमें वन टेबल स्पून चाट मसाला ऐड कर दिया है। अब हम इसमें रखेंगे अनियन के लच्छे। ये ऑप्शनल हैं, आप चाहे तो इसमें coriander leaves भी ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको हमारी ये आज की रेसिपी? प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर करिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you friends.